जय हिंद दोस्तों और नमस्कार, वनक्कम, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम। आज मैं आपके सामने एक पौधा लाया हूँ जो आमतौर पे बारहमासी पौधा कहते हैं और जंगलों में और आसपास घरों में, खाली मैदानों में वो उग जाता है। तो उसकी इम्पोर्टेंस तो है, उसकी कुछ कमियां भी हैं और कुछ खामियां भी हैं, लेकिन पौधे का क्या उपयोग है और कैसे हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो आइए जानते हैं, आयुर्वेद के अनुसार भी और विज्ञान के अनुसार भी, अपनी बॉटनी की भाषा में भी। तो आइए मैं दिखाता हूँ वो पेड़, आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये पेड़, आप इसका नाम बहुत सारे लोग तो जानते होंगे। इसको हम आम भाषा में इसको छतिया नासी भी कहते हैं, इसको आयुर्वेद के अनुसार रैमुनिया भी कहा जाता है और हमारी वनस्पति के अनुसार यानी बॉटनी के अनुसार इसका नाम Lantana indica है और इसे घनेरी भी कहा जाता है कुछ जगहों पे। और ये Lantana indica फैमिली Verbenaceae और इसकी पूरी पत्तियां, डंडियां, जड़ सबका इस्तेमाल होता है, यानी पंचांग का इस्तेमाल आयुर्वेद के अनुसार कर सकते हैं। और ऐसा कहा भी जाता है कि कान्हा नेशनल पार्क में बहुत पहले हिरणों ने इसे खा लिया था तो बहुत सारे हिरणों की डेथ भी हो गई थी, तो उसके बाद से उसकी सफाई कराई जाती है हर बार वहाँ पर। तो ये पौधा थोड़ा जहरीला भी है और लेकिन इसका सही तरीके से उपयोग करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। और एक बात मैं बता दूं कि किसी भी प्लांट्स का आप उपयोग करते हैं तो किसी आयुर्वेद चिकित्सक की देखरेख में ही करें और उनकी सलाह लेकर की ही आप उपयोग करें तो बहुत बेहतर होगा। ये जानकारी आपको दी जा रही है कि आपके आसपास की वनस्पतियाँ कैसी हैं और हम अपनी जड़ी बूटियों को पहचानें और उसका उपयोग कर सकें और लोगों तक ये बात पहुंचा सकें। तो ये आप देख रहे हैं ये लैंटाना कमारा है, बड़ी अच्छी खुशबू भी आती है इससे। और इससे साथ साथ अगर आप इसके फूलों को देखेंगे तो छातेनुमा ये फूल बने होते हैं और इसमें छोटे छोटे कांटे होंगे। और इसका फल आप देख रहे होंगे सूखने के बाद ऐसा काले रंग का हो जाता है ये फल, इस तरह के इसके छोटे छोटे फल निकलेंगे। और इसके पत्तियों का इस्तेमाल काढ़े के रूप में कर सकते हैं, दांत दर्द में और जोड़ों के दर्द में, और साथ ही साथ अगर आपको बुखार है तो इसके अंदर एंटीवायरल, एंटी मलेरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती है, जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी ये रखता है। तो इस पौधे की पत्तियों का काढ़ा बना करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके दांत में दर्द हो तो इसके पत्तियों का और फूलों का काढ़ा बना करके आप उसका गलाला करके या कुल्ला करके आप उसके दांत दर्द को दूर कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर कहीं आपको चोट लग गई है और अगर आपके कोई घाव बन गया है तो इसकी पत्तियों को लेकर के और आप इसका पेस्ट बना करके उस घाव पे लगा देंगे तो उस घाव को भी बहुत जल्दी ही ये ठीक करेगा। वैसे तो ये पौधा हर जगह मिलता है, पर आप इसको देख सकते हो, इसकी पत्तियों को अगर आप सुखा करके रख लें, अभी इस पर शोध भी चल रहा है और रिसर्च भी चल रही है कि इसकी पत्तियों को अगर सुखा के, के रख लिया जाए और अगर आप साफ़ पानी में भी डालते हैं तो ये बहुत ही अच्छा एंटी रिपेलेंट का काम करता है मच्छरों को भगाने के लिए। इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है और कहा जाता है कि इसमें तनाव को भी दूर कर सकते हैं हम।
इसके पौधों को खुशबू को सूंघने से तनाव भी दूर होता है। इसकी जड़ों का इस्तेमाल भी काढ़ा बना करके जोड़ों के दर्द में उस काढ़े से या उस गर्म करके उसको सेकाई करने में भी ले सकते हैं। तो इसकी पत्तियां, जड़ और ये सभी का, और कुछ जगहों पर जहाँ पे जंगली आदिवासी लोग रहते हैं कि इसकी लकड़ियों का इस्तेमाल चूड़ी स्टैंड, झुमके, बैंगल्स, इन सब बनाने में भी किया जाता है। उसको बनाने के लिए इसकी लकड़ियों को पहले उबाल करके थोड़ा मुलायम करते हैं ताकि उसको शेप दिया जा सके। तो ये पौधा आमतौर पे खरपतवार के रूप में होता है और बहुत ही झाड़ीनुमा है, हर जगह निकला रहता है, तो ये डिस्टर्ब भी करता है। तो बहुत सारी जगहों पे इसको लोग साफ़ भी करते हैं। पर एक जानकारी रखिए कि यह घनेरी है, Lantana indica है, रैमुनिया भी कहते हैं, छतरीनुमा स्ट्रक्चर होता है इसके फलों का, इसके पत्तों का, इसके तनों का, इसकी जड़ों का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो मैं फिर मिलूंगा आपको इसी तरह की जानकारी देते हुए नए पौधे के साथ। जय हिंद, जय भारत।